हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में huygen's के तरंग के सिद्धांत वाले चैप्टर में आपकी टॉपिक है तरांगाग्र, जिसे बोलते हैं wave Front. क्योंकि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी के आधार पे हम Huygens principle of secondary wavelet को पढ़ेंगे। तो हमें समझना चाहिए कि तरांगाग्र क्या है। तो इस पे अगर चर्चा करें तो अगर इसको हम थोड़ा सा ब्रेक करें, मतलब इनको संधि विच्छेद करें, तो आपको मिलेगा तरंग का अग्र, यानी कि तरंग अगर संचरित हो रही है माध्यम में तो उसका जो अग्रभाग होगा वहाँ पे एक ऐसा कोई पृष्ठ खींचा जाए जिस पर कंपन करने वाले सभी कण एक समान कला में हों, तो उस पृष्ठ को हम तरांगाग्र कह सकते हैं। अभी आप समझ जाएंगे पूरी टॉपिक। तो इसकी परिभाषा अगर आप लिखना चाहते हैं तो तरंग संचरित होने वाले माध्यम में, तरंग संचरित होने वाले माध्यम में खींचा गया खींचा गया ऐसा पृष्ठ जिस पर स्थित सभी कण कंपन की समान कला में हों, तरांगाग्र कहलाता है, तरांगाग्र कहलाता है। मतलब ये तरंग धन अग्र, यही है तरांगाग्र। ये आप कह सकते हैं तरांगाग्र wave Front क्या है, वेव का फ्रंट। इंग्लिश से तो क्लियर हो रहा है, वेव का फ्रंट यानी कि तरंग के सामने जो है वही आपका तरांगाग्र है। तो इसमें आप लिख सकते हैं तरंग संचरित होने वाले माध्यम में खींचा गया ऐसा पृष्ठ जिस पर स्थित सभी कण कंपन की समान कला में होते हैं, है ना, या हों, तरांगाग्र कहलाता है। अब इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, कंपन की समान कला में, है ना, यहाँ पे आप कला लिखेंगे, कला यहाँ पे रहेगा, कला में हूँ तरांगाग्र कहलाता है। तो इस तरह से इसकी परिभाषा है, तरंग संचरित होने वाले माध्यम में खींचा गया ऐसा पृष्ठ जिस पर स्थित सभी कण कंपन की समान कला में हो, तरांगाग्र कहलाता है। कला क्या है? कला आप जानते हैं, इलेवेंथ क्लास में जब वेव पढ़े थे तब उसमें आपको मिला होगा थीटा। थीटा ये रिप्रेजेंट करता है किसी भी कण की जो वेव जब जिस माध्यम में ट्रेवल करती है उसमें हर एक कण की एक कला होती है। कला का मतलब एक एंगल बनाता है जो ये डिसाइड करता है कि उसकी पोजीशन और डायरेक्शन क्या है, मतलब स्थिति और उसकी दिशा दोनों का निर्धारण हम कर सकते हैं फेज से।
और ये सीधे सीधे डिक्लेयर होता है किससे, थीटा से। मान लेते हैं एक कण यहाँ पे है, ये किसी क्षण किसी एक विशेष इंस्टेंट पे ये कुछ इस तरह से 30 डिग्री पे मूव हुआ, इस तरह से ये कंपन कर रहा है। तो यहाँ पे दूसरा कण है, ये भी 30 डिग्री पे मूव कर रहा है। तो ये दोनों कण ए और बी कंपन की समान कला में होंगे, तो इससे जो पृष्ठ बनेगा वो हमारा तरांगाग्र कहलाएगा। यानी कि अगर हम एक पृष्ठ इनके चारों तरफ ऐसा खींच दें जिसमें ये दोनों कण आएँ, तो ये दोनों कण जो पृष्ठ बना रहे हैं या जिसके अंदर आ रहे हैं वो वाला पृष्ठ हमारा क्या है, तरांगाग्र है, उसी को हम बोलते हैं wave Front. अब चूंकि huygen's ने ये बोला था कि एक लाइट सोर्स अगर है और वहाँ से लाइट प्रोड्यूस हो रही है तो उसके चारों ओर जो माध्यम है उसमें उपस्थित कण जो होते हैं वो वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं, कंपन करना शुरू कर देते हैं, जिसके कारण जो लाइट की एनर्जी होती है वो अगले कण में ट्रांसफ़र हो जाती है और इस प्रकार से प्रकाश की तरंग का संचरण होता है, ऐसा इन्होंने बताया था। और इन्होंने ये भी बताया था कि प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो बहुत छोटी होती है, मतलब प्रकाश की तरंग की लंबाई बहुत छोटी होती है, जिससे, जिससे हमें वो एक सीधी रेखा में दिखाई पड़ती है। क्या बताया था इन्होंने? इन्होंने ये बताया था कि प्रकाश जो होता है उसकी वेवलेंथ बहुत छोटी होती है। अब वेवलेंथ अगर छोटी होगी तो उसमें आप जानते हैं तरंग ऐसे ऐसे चलता है। अगर वेवलेंथ बहुत छोटी है तो ये आपको जो इतना बड़ा बड़ा उभार यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, मतलब श्रृंग और गर्त, ये बहुत ज़्यादा पास पास और बहुत छोटे छोटे होंगे, जिसके कारण आप जब इसे दूर से देखेंगे या देखेंगे तो ये आपको एक सीधी रेखा में दिखाई पड़ेगा। मतलब ये कि प्रकाश आपको लगेगा कि एक सीधी रेखा में चल रहा है। लेकिन अगर इन्होंने तरंग माना है तो तरंग में क्या बनता है, श्रृंग और गर्त, मतलब ट्रा और क्रेस्ट बनता है। और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे तरंगों में उभार आपको दिखना चाहिए कुछ इस प्रकार से, लेकिन ऐसा नहीं होता है क्योंकि इन्होंने ऑलरेडी बोला है कि प्रकाश की तरंग दैर्ध्य बहुत छोटी होती है। अब छोटी होने की वजह से ये श्रृंग और गर्त बहुत छोटे-छोटे बनेंगे, मतलब इतना छोटे बनेंगे कि ये आपको दूर से स्ट्रेट लाइन ही लगेगा, या आप किसी अगर इंस्ट्रूमेंट से देख रहे हैं तो आपको स्ट्रेट लाइन में ही दिखाई पड़ेगी। इसलिए यहाँ पे इन्होंने बोला था कि प्रकाश एक सीधी रेखा में चलता है। और यहाँ पे हमने कला का भी कॉन्सेप्ट बता दिया और आप इसकी परिभाषा में ऐसा लिख सकते हैं। अब तरांगाग्र के प्रकार की बात करते हैं। तरांगाग्र कितने प्रकार का होता है, लेकिन ये डिसाइड किया huygen's ने ही डिसाइड किया, इन्होंने लाइट सोर्स के आधार पर डिसाइड किया कि wave Front तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन। एक आपका है स्फेरिकल, स्फेरिकल मतलब गोलीय तरांगाग्र, और दूसरा है प्लेन मतलब समतल तरांगाग्र, और तीसरा है सिलेंड्रिकल, cylindrical wave front. तो ये तीन टाइप के wave Front होते हैं बेस्ड ऑन क्या, लाइट सोर्स। लाइट सोर्स के आधार पर इन्होंने बताया कि तरांगाग्र कितने प्रकार के होते हैं, तीन। एक है आपका स्फेरिकल, दूसरा है प्लेन, तीसरा है सिलेंड्रिकल। अब स्फेरिकल तरांगाग्र कैसे बनता है? जब इसमें लाइट सोर्स कहाँ पे होगा, परिमित दूरी पर होगा, मतलब दूरी बहुत ज़्यादा नहीं होगी और लाइट सोर्स आपका बिंदुवत होगा, तब जो तरांगाग्र बनेगा वो हमारा कैसा तरांगाग्र कहलाएगा, गोलीय तरांगाग्र। तो ये क्या है, गोलीय तरांगाग्र। इसके लिए कंडीशन क्या है, जो प्रकाश स्रोत है, प्रकाश स्रोत ये कैसा होना चाहिए, गोलीय या बिंदुवत आप कह सकते हैं। दूसरी कंडीशन ये है, ये परिमित दूरी पर होना चाहिए, परिमित दूरी पर होना चाहिए, ये इसकी कंडीशन है। मतलब आप कह सकते हैं कि बिंदुवत या गोलीय प्रकाश स्रोत से परिमित दूरी पर बना तरांगाग्र कैसा होगा, गोलीय होगा। या आप इसको दूसरे शब्दों में भी बोल सकते हैं, आप इसको ऐसे बोल सकते हैं कि जब प्रकाश स्रोत बिंदुवत होता है तो उससे परिमित दूरी पर बनने वाला तरांगाग्र कैसा तरांगाग्र होता है, गोलीय तरांगाग्र होता है। तो इस तरह से आप गोलीय तरांगाग्र को डिफाइन कर सकते हैं। अब इसके बाद आता है आपका समतल तरांगाग्र क्या होता है, इसको भी आप लोग जान लें। समतल तरांगाग्र, तरांगाग्र ये क्या होता है, इसमें लाइट सोर्स जो होगा यानी कि प्रकाश उत्पादक स्रोत, वो आपका बहुत दूर होगा। यानी कि अगर प्रकाश स्रोत आपका बिंदुवत है और बहुत दूर है तो उस स्रोत से बहुत ज़्यादा दूरी पे अगर हम कोई तरांगाग्र बनाएंगे तो वो तरांगाग्र हमको समतल दिखाई पड़ेगा। अब रीजन इसका क्या है, ये सबसे बड़ा मैटर है यहाँ पे। और यहाँ पे क्या मैटर था गोलीय बनने का, आपने अगर देखा होगा किसी बल्ब को अगर ध्यान से देखें तो अगर बल्ब हमारी आंख के बहुत ज़्यादा समीप होता है तो आपको वो ऐसा दिखाई पड़ता है कि उससे निकलने वाला प्रकाश उसके चारों ओर ऐसे एक गोले में चल रहा है, है ना। लेकिन वो क्यों ऐसा दिखाई पड़ता है, क्योंकि आप उस बल्ब से बहुत कम दूरी पर हैं, इसलिए आपको वो ऐसे, ये आपका मान लेते हैं बल्ब है, ऐसे ऐसे ही वो आपको दिखाई पड़ता है, कुछ इस तरह से गोलीय होके यहाँ पे दिखेगा। तो इस तरह से अगर वो दिखाई पड़ता है तो इसका कारण ये है कि आप उस बल्ब से बहुत कम दूरी पर स्थित हैं। लेकिन अगर आप उस बल्ब से बहुत दूर स्थित होंगे तब आपको ऐसा कुछ नहीं दिखाई पड़ेगा, आपको वो फ्लैट ही दिखाई पड़ेगा। जैसा कि मैंने अभी पहले बोला कि अगर बिंदु स्रोत आपका जो लाइट प्रोड्यूस कर रहा है वो बहुत ज़्यादा दूरी पर स्थित होगा, तब उससे जो बनने वाला तरांगाग्र होगा वो हमारा समतल तरांगाग्र होगा। और किसी भी तरांगाग्र के लंबवत, किसी भी तरांगाग्र के लंबवत खींची गई जो रेखा होती है ये तरंग संचरण की दिशा को दर्शाती है या ऊर्जा के संचरण की दिशा को दिखाती है। जैसे कि यहाँ पे एक रेखा खींची गई है और यहाँ पे ये इस तरांगाग्र से 90 अंश के कोण पे है, तो ये वाली रेखा भी तरांगाग्र से 90 अंश के कोण पे है। तो ये रेखा तरंग के संचरण की दिशा को दर्शाती है या ऊर्जा संचरण की दिशा को दिखाती है और इन्हीं किरणों को रे कहते हैं या इसी रेखा को रे कहते हैं, इसी रेखा को रे कहते हैं, मतलब किरण कहते हैं। ऐसा किसने बताया? huygen's ने बताया। तो समतल तरांगाग्र में आप कंडीशन बता सकते हैं कि जब प्रकाश स्रोत बिंदुवत होगा तो उससे बहुत ज़्यादा दूर स्थित किसी बिंदु पर या किसी स्थान पर बनने वाला तरांगाग्र समतल तरांगाग्र होगा, जो इस प्रकार बनेगा। इसमें भी अगर हम देखेंगे तो किसी भी पॉइंट पे अगर आप एक परपेंडिकुलर लाइन खींचते हैं तो ये लाइन मतलब ये रेखा तरंग के संचरण की दिशा या ऊर्जा के संचरण की दिशा को दर्शाएगी और इसी रेखा को किरण कहते हैं, ऐसा huygen's ने बताया। अब तीसरी वाली केस है। तीसरी वाली केस में जब प्रकाश स्रोत कहाँ पे होगा? परिमित दूरी पर होगा और रेखीय होगा। ये प्रकाश स्रोत आपका जो लाइट प्रोड्यूस कर रहा है ये एक रेखीय स्रोत है और इससे परिमित दूरी पर बनने वाला जो तरांगाग्र होगा वो बेलनाकार तरांगाग्र होगा। इसमें हमने यहाँ पे अर्धबेलन बनाने का प्रयास किया है, ऐसा ही बनता है, और एक यहाँ पे पूरा बेलन बनाया है जिससे आपको पूरी बात समझ में आए। हालांकि इसका हम जो फिगर है तीनों का, ये आपको हम स्पष्ट रूप से दे देंगे कि किस प्रकार इसका फिगर बनता है। जैसा कि देखिए यहाँ पे इमेज में बन रहा है, ये वाला है गोलीय तरांगाग्र का फिगर और दूसरा वाला ये जो दिखाई पड़ रहा है ये है समतल तरांगाग्र का फिगर, और ये जो तीसरा आपको दिखाई पड़ रहा है ये है बेलनाकार तरांगाग्र का फिगर। तो इस तरह से आप बना सकते हैं फिगर को। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा about the Huygens principle of secondary wavelet. Huygens का द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत क्या था, इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसका डिटेल अगर हम आपको बताएंगे तो काफ़ी लंबा बनेगा। आप इसका नोट्स बना सकते हैं। आप कैसे इसको बनाएंगे, आपको हम पॉइंट वाइज बताते हैं। huygen's के द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत के अनुसार इन्होंने एक अपना अलग कॉन्सेप्ट दिया, अपनी एक परिकल्पना दी, जिसमें इन्होंने कुछ परिकल्पनाओं को बताया और उसी के आधार पे द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत को लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया। तो हमें बताना है huygen's की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत, ये आपको जानना है। इसमें इन्होंने अपनी कुछ परिकल्पनाएं दी। अब इसमें इन्होंने बताया था कि जो इन्होंने मीडियम माना था जिसमें प्रकाश तरंग प्रोपोगेट करती है या संचरित होती है, उसमें इन्होंने एक मीडियम माना था ईथर, जिसकी प्रत्यास्था बहुत ज़्यादा और घनत्व तो बहुत कम था। आपको huygen's के तरंग, तरंगिकाओं के सिद्धांत में या huygen's के तरंग सिद्धांत में बताया गया है। अब इसमें इन्होंने क्या बताया huygen's की द्वितीयक तरंगिकाओं के सिद्धांत में इनकी परिकल्पनाएं क्या थी, हम इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं। इन्होंने बताया कि जब किसी माध्यम में कोई तरंग स्रोत तरंगे उत्पन्न करता है तो उसके चारों ओर स्थित माध्यम के कण कंपन करने लगते हैं और माध्यम का वह पृष्ठ जिस पर स्थित सभी कण कंपन की समान कला में कंपन कर रहे होते हैं उसे तरांगाग्र कहते हैं। समांग माध्यम में किसी तरंग का तरांगाग्र तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होता है। कहने का मतलब इन्होंने बताया कि अगर माध्यम कैसा है, माध्यम इनका अगर समांग है, समांग बोले तो आइसोट्रोपिक मीडियम अगर है, तो उसमें तरांगाग्र जो होता है, ये मान लेते हैं एक तरांगाग्र बना, ये तरांगाग्र तरंग की संचरण की दिशा के लंबवत होता है। चाहे इसको हम ऐसे बोलें या फिर हम ऐसे बोल सकते हैं कि तरंग संचरण की दिशा तरांगाग्र के लंबवत होती है। तो इनकी ये पहली परिकल्पना थी। और इन्होंने दूसरे कॉन्सेप्ट में अपने बताया था कि माध्यम में जहाँ भी तरांगाग्र पहुँचता है वहाँ पर स्थित प्रत्येक कण जो होता है वो एक नए सोर्स का काम करता है। सोर्स का मतलब यहाँ पे नए तरंग सोर्स का काम करता है। जैसे ये तरांगाग्र यहाँ पे पहुँच गया तो यहाँ के जितने भी कण होंगे जो इस पर स्थित होंगे वो एक नए सोर्स की तरह काम करेंगे, मतलब फ्रेश सोर्स प्रोड्यूसिंग वेव, मतलब एक वो नया स्रोत होगा जो वेव को प्रोड्यूस करेगा और सभी संभव दिशाओं में वेव को प्रोड्यूस करेगा। ये इनकी दूसरी परिकल्पना थी। इस तरह से यहाँ से वेव निकलना शुरू हो जाएंगी और जब उन वेव्स का फिर से हम इन्वेलप खींचेंगे तो उस पर भी हमको कुछ कण मिलेंगे और उन कणों का अगर हम तरांगाग्र आगे भी खींचना चाहते हैं, क्योंकि वो वेव्स लगातार प्रोड्यूस करेंगे इनके अनुसार, ये भी वेव्स को प्रोड्यूस करेंगे, तो वहाँ पे जो तरांगाग्र बनेगा वो भी क्या करेगा, द्वितीयक तरंगिकाओं को लगातार प्रोड्यूस करेगा। तो इस तरह से इनकी दूसरी परिकल्पना थी कि माध्यम में जहाँ भी तरांगाग्र पहुँचता है उसके प्रत्येक कण का एक नया स्रोत बनता है जो द्वितीयक तरंगिकाओं को सभी दिशाओं में निकालता है या प्रोड्यूस करता है। ये इनका दूसरा कॉन्सेप्ट था। और तीसरा कॉन्सेप्ट इनका है कि किसी क्षण द्वितीयक तरंगिकाओं को अगर स्पर्श करता हुआ एक इन्वेलप खींचा जाए तो वह नवीन तरांगाग्र की नई स्थिति उस क्षण पे दर्शाता है। ये आपको जैसा कि फिगर में दिखाई पड़ रहा है ऐसे ही इन्होंने बताया। तीसरे कॉन्सेप्ट में ये देखिए जो फिगर बना है कि किसी क्षण सभी द्वितीयक तरंगिकाओं को स्पर्श करता हुआ खींचा गया पृष्ठ अर्थात एनवेलप उस क्षण तरांगाग्र की नवीन स्थिति को प्रदर्शित कर रहा है, जिसमें प्रारंभिक स्थिति तरांगाग्र की ए बी है। इस पर पांच पॉइंट लिए गए हैं और इन्होंने बताया था कि जो सेकेंडरी weblets होती हैं उनका जो वेलोसिटी है वो प्राथमिक वेव की वेलोसिटी के बराबर होता है, इसलिए सेकेंडरी वेवलेट की जो वेलोसिटी है वो फर्स्ट वाली वेव की वेलोसिटी के बराबर है। तो ऐसा इन्होंने बताया था। अब इनके जो दूसरे नियम की हम बात कर रहे हैं, huygen's का द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत, इसको हम अगले वीडियो में और डिस्कस से आपके साथ शेयर करेंगे। तब तक के लिए आपको वेट करना है और अच्छे से इस कॉन्सेप्ट को तैयार रखना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।